दिल्ली सरकार ने फैसला किया है कि अब दिल्ली में स्वास्त सेवाओं का पहला हग दिल्ली वालों का हुगा इस योजना के तहट दिल्ली सरकार ने एक पाइलेट प्रोजेक्ट तेयार किया है जिसमें दिल्ली के गुरु तेज बहादुर अस्पताल में 80 पीसिदी सेवाएं खास तोर से दिल्ली के नागरिकों के लिए आरक्षित की जाएंगी अस्पताल में एकुल 17 रजिस्टेशन काउंटर है जिसमें से 13 दिल्ली के नागरिकों के लिए आरक्षित किये जाएंगे और 4 दिल्ली के बाहर के नागरिकों के लिए होंगे मुफ्त दवाएं केवर दिल्ली के नागरिकों को दी जाएंगी साथ ही बड़े टेस्ट भी मुफ्त केवर दिल्ली वालों के लिए ही होंगे IPD में 80 फीसिदी बेड दिल्ली वालों के लिए होंगे और 20 फीसिदी दिल्ली के बाहर वालों के लिए होंगे हालाकि छोटे और साधारन टेस्ट और आपात कालीन सेवाई सबी नागरिकों के लिए सामान और मुफ्ट रहेंगी आपको बता दे कि दिल्ली के अस्पतालों में आम तोर पर दिल्ली से ज्यादा मरीज्ज आसपास के इलाकों से होते हैं इसी वज़ा से अस्पतालों में भी इसका बोज ज्यादा रहता है।